हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आशीष सिंह लेक्चर्स की इस लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं B.Sc क्लास 11th और इन जनरल एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो हर जगह आता है और बहुत ज़्यादा बच्चे इन टॉपिक्स को लेकर के कंफ्यूज रहते हैं और लास्ट में हार मान के उसको रट लेते हैं। ये वीडियो हाईली कंसेप्चुअल है, इसका स्टैंडर्ड कॉलेज लेवल का है, बट अगर 11th क्लास का बच्चा भी देखेगा तो उसको भी मजा आ जाएगा। दूसरी बात, इस वीडियो में न केवल थ्योरी है, इसमें प्रैक्टिकल भी है, तो इस वीडियो का लास्ट तक आप आनंद लीजिएगा ताकि आपको पूरा कंसेप्ट एकदम मक्खन हो सके। हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, हम लोग शुरुआत कर रहे हैं MECHANICS की, और MECHANICS में हम लोग बात करने वाले हैं laws of motion, laws of motion, और उससे भी इंपॉर्टेंट हम लोग बात करने वाले हैं फ्रेम्स के बारे में, अर्थात फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बारे में। फ्रेम ऑफ रेफरेंस को हिंदी में कहा जाता है निर्देश तंत्र। तो हम लोग बात करने वाले हैं निर्देश तंत्र के बारे में। इतना कंसेप्चुअल वीडियो होगा कि अगर आप स्टार्टिंग से लास्ट तक पूरा फोकस के साथ में देखेंगे तो मजा आ जाएगा। शुरू करते हैं। देखिए, आप लोगों ने कभी ना कभी नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, छोटी क्लास में से ही पढ़ाते हैं, न्यूटन का गति का प्रथम नियम। तो न्यूटन के गति के प्रथम नियम के बारे में अगर बात करें, चलिए उससे पहले निर्देश तंत्र के बारे में थोड़ी बहुत बात करते हैं। अगर मान लीजिए किसी भी वस्तु को वो कहाँ है ये आपको बताना है, तो उसके लिए आप क्या करते हो, आपको क्या-क्या चाहिए होता है समझिएगा। जैसे मान लीजिए एक वस्तु यहाँ पे रखी हुई है, आपको बताना है इस वस्तु की स्थिति ये है, तो इसके लिए आपको एक कोऑर्डिनेट सिस्टम चाहिए, निर्देशांक ज्यामिति चाहिए। आप इसके चारों तरफ इस तरह से एक एक्स वाई जेड बनाते हो और उस एक्स वाई जेड की सहायता से आप उसका मूल बिंदु डिसाइड करते हो जीरो कॉमा जीरो। फिर आप ये बताते हो कि एक्स में आपको कितना जाना है और वाई में आपको कितना जाना है, जिससे कि आपको ये बिंदु मिल सके, और आप इस बिंदु के निर्देशांक देते हो जिसे कहते हैं कोऑर्डिनेट्स। तो ये सब आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, class 9th में एट्थ में सिखाते हैं। तो इस तरह से अगर किसी वस्तु की स्थिति को बताना है तो क्या-क्या चाहिए होता है अपन को, उसके निर्देशांक चाहिए होते हैं और हमें समय चाहिए होता है। बिना टाइम के अपन नहीं बता सकते, समय भी साथ-साथ चलता है। तो इन पूरे सिस्टम को जिससे हम एक वस्तु के बारे में आइडिया देते हैं, वस्तु की स्थिति के बारे में बात करते हैं, उसे अपन क्या कहते हैं, निर्देश तंत्र कहते हैं। और एक बात को समझिएगा, निर्देश तंत्र हम डिसाइड करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए आपसे कोई आके पूछता है कि भैया यहां से बाजार कितनी दूर है, तो आप उसको बताते हो ना कि भाई यहाँ से सीधा जाना, फिर उसके बाद में बाएं मुड़ जाना, दाएं मुड़ जाना, वगैरह वगैरह। तो आप उस समय उसको बता रहे होते हो कि जहां से हम खड़े हैं, जहां पे उसने सवाल पूछा है, वहां से बाजार का रास्ता। तो निर्देश तंत्र क्या हो गया? निर्देश तंत्र में आप हो और आप उसका मूल बिंदु हो। फॉर एग्जाम्पल, आप अपने घर से जब स्कूल का रास्ता बताते हो तो आपका घर जो है वो मूल बिंदु है, और फिर जो आप रास्ता बता रहे हो उसके हिसाब से आपका निर्देश तंत्र बना हुआ है। यहाँ पे इस बिंदु की स्थिति बताने के लिए मैंने ये निर्देश तंत्र लिया है जहां पे ये मूल बिंदु है। कोई बंदा चाहे तो इस बिंदु से भी स्थिति बता सकता है, उसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अपना एक नया निर्देश तंत्र बनाना पड़ेगा इस तरह से, जिसको वो एक्स डैश, वाई डैश और जेड डैश बोल सकता है। उसका मूल बिंदु ये होगा zero comma zero comma zero O dash. अब आप बोलोगे सर इसके सापेक्ष क्या स्थिति होगी, तो यहां से आपको एक्स डैश चलना पड़ेगा और फिर इतना आपको वाई डैश चलना पड़ेगा, तब जाकर के आपको बिंदु मिलेगा। तो इस बिंदु P के, एक ही बिंदु P के दो कोऑर्डिनेट्स हैं। इसकी स्थिति आप इसके हिसाब से बताओगे तो x कॉमा वाई, और इसके हिसाब से बताओगे तो x डैश वाई डैश। अर्थात मोटी मोटी बात यह है कि निर्देश तंत्र जो होता है उसकी सहायता से हम वस्तु की स्थिति वगैरह बताते हैं, और निर्देश तंत्र जो है, निर्देश तंत्र जो है वो हमारी चॉइस होती है कि हम क्या लेना चाहते हैं। आई होप समझ में आ गया होगा, बहुत बड़ी बात नहीं है। अब निर्देश तंत्र दो प्रकार के होते हैं। एक होता है inertial frame of reference, inertial, दूसरा Non Inertial. समझिएगा, यहीं पे इंपॉर्टेंट बात है। Inertial को बोलते हैं जड़त्वीय और Non Inertial को बोलते हैं अजड़त्वीय। तो जड़त्वीय निर्देश तंत्र और अजड़त्वीय निर्देश तंत्र, इसके बारे में हम बात करेंगे, ध्यान से समझिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो ये दो प्रकार के निर्देश तंत्र हो गए, अब इनके बारे में बात करते हैं। अगर परिभाषा देखें तो बहुत आसान है। जहां न्यूटन के गति के नियम लगते हैं वो आपका Inertial जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाता है, और जहां न्यूटन के गति के नियम नहीं लगते हैं उसको non inertial frame of reference अर्थात अजड़त्वीय निर्देश तंत्र कहते हैं। ठीक है, अब समझने की कोशिश करते हैं। लॉज ऑफ मोशन में फर्स्ट नियम आपको पता है, फर्स्ट लॉ आपको पता है। पहला लॉ यह है कि यदि कोई वस्तु रुकी हुई है तो वो रुकी हुई रहेगी, और अगर वो एक समान चाल से चल रही है तो वो एक समान चाल से ही चलती रहेगी जब तक कि उसके ऊपर, जब तक कि उसके ऊपर कोई बाह्य बल जो कि असंतुलित हो ना लगाया जाए। फिर से एक बार, अगर कोई वस्तु रुकी हुई है तो रुकी हुई रहेगी, अगर कोई वस्तु चल रही है एक समान वेग से तो एक समान वेग से ही चलती रहेगी जब तक कि उसके ऊपर कोई बाह्य असंतुलित बल ना लगाया जाए। अब कॉमन लाइफ में देखो, आप अभी बैठे हुए हो, आपके सामने आपका मोबाइल रखा हुआ है मान लो, तो जब तक उस मोबाइल के ऊपर कोई बल नहीं लगाएगा तब तक वो मोबाइल नहीं चलेगा। हमें लगता है हाँ यार न्यूटन का गति का नियम परफेक्ट है। अगर मान लो आप डाइनिंग टेबल बैठे हुए हो, डाइनिंग टेबल के ऊपर खाना पड़ा हुआ है, जब तक खाने को उठाओगे नहीं वो अपने आप आपके मुंह में नहीं आएगा। इसका मतलब जो वस्तु रेस्ट पर है, रुकी हुई है, वो रुकी हुई ही रहती है जब तक कि उसके ऊपर कोई बाह्य बल ना लग रहा हो। ठीक है, अच्छी बात है। अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि अगर मैं बस में बैठा हूं और मैं बस के अंदर अपना एक निर्देश तंत्र मान लूं कि मेरा निर्देश तंत्र बस है, मेरा निर्देश तंत्र बस है। अब जरा सोचिए, अब बस वाला जैसे ही ब्रेक लगाता है, बस वाला जैसे ही ब्रेक लगाता है, तो जैसे ही बस वाले ने ब्रेक लगाया, उसके ब्रेक लगाते ही मैं आगे झुक जाता हूं। बस वाले के ब्रेक लगाते ही मैं आगे झुक जाता हूं। तो सोचने वाली बात यह है कि जब मैं बस के अंदर बैठा हूं और मैं बस को अपना निर्देश तंत्र मान रहा हूं, तो मेरे ऊपर तो किसी ने बल नहीं लगाया, ना मेरे आजू वाले ने धक्का दिया, ना मेरे बाजू वाले ने धक्का दिया, तो मैं आगे क्यों झुक गया? और जबकि न्यूटन का गति का प्रथम नियम बोलता है कि जब तक किसी पे बल नहीं लगाओगे तब तक कोई हिलेगा ही नहीं। तो मेरे ऊपर तो किसी ने बल नहीं लगाया, मैं तो बस में चुपचाप बैठा हुआ था, ना मेरे इधर वाले ने धक्का दिया ना इधर वाले ने धक्का दिया, फिर भी मैं हिल गया। इसका मतलब जो बस है उस बस के निर्देश तंत्र के अंदर आपका न्यूटन का गति का नियम नहीं लग रहा है, उसे कहा जाता है अजड़त्वीय निर्देश तंत्र, अजड़त्वीय निर्देश तंत्र। अब इन दोनों बातों को मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं ताकि आपको बढ़िया समझ में आए, एक मस्त एग्जाम्पल की सहायता से। ध्यान से देखिएगा, कमाल का एग्जाम्पल है और उसको अपन प्रैक्टिकली भी करके देखेंगे। मान लो आप एक कार में बैठे हुए हो और कार के अंदर एक मेज रखी हुई है और उस मेज के ऊपर एक ब्लॉक रखा हुआ है, लकड़ी का ब्लॉक मान सकते हो, कुछ भी एक ब्लॉक रखा हुआ है। आपने क्या किया, अभी कार रुकी हुई है, कार का वेग जो है वो शून्य है। आपने ब्लॉक को, ब्लॉक यहां पे रखा हुआ है, आपने ब्लॉक को ऊपर उछाला, जैसे ही आपने ब्लॉक को ऊपर उछाला वापस से ब्लॉक उसी स्थिति पर आ गया। ठीक है, सही बात है, उछाला ऊपर जाके वापस नीचे आ गया, बढ़िया। फिर दूसरे केस में क्या हो रहा है, दूसरे केस में आपकी जो कार है वो एक समान वेग से चल रही है, मान लो 30 किलोमीटर प्रति घंटा, तो 30 किलोमीटर प्रति घंटे से चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छी बात है। आपने ब्लॉक को वापस से उछाला कार के अंदर बैठ करके, ब्लॉक अपनी जगह से उछला और वापस वहीं पे आ गया। ठीक बात है, तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं है, आपने ब्लॉक को उछाला, वापस से आपके हाथ में आ गया। तीसरे केस में क्या हुआ, आपने कार को त्वरित कर दिया, मतलब या तो कार की स्पीड को बढ़ा दिया या कम कर दिया। तो कार के अंदर क्या आ गया, त्वरण आ गया। यहां पे था एक समान वेग, अब जो कार का वेग है वो कैसा हो गया है, असमान हो गया है। असमान वेग से आपकी कार चल रही है। एक मिनट फ्रेम एडजस्ट कर देते हैं। हाँ जी, तो अब आपकी कार जो है वो असमान वेग से चल रही है। तो आप क्या देखते हो, मतलब जैसे जैसे कार चल रही है उसकी स्पीड बढ़ रही है, तो आप क्या देखते हो कि आपने उछाला था ब्लॉक को यहां से, आपने उछाला था ब्लॉक को यहां से, इस जगह से, और जब उछाला, उछालने के बाद जब ब्लॉक वापस आया तो वो आपको देखने को मिलता है इस जगह पर। यहां से उछाला, पॉइंट नंबर वन से उछाला और वो उचक करके आता है वापस पॉइंट नंबर टू के ऊपर। पॉइंट नंबर वन से उछाला, वहीं पे वापस आ गया, वन टू एक ही जगह पे है। पॉइंट नंबर वन से उछाला, वापस से वहीं पे आ गया, दोनों पॉइंट एक ही जगह पे। अब समझने का प्रयास कीजिएगा, बहुत मजा आएगा आपको। और ये एक्सपेरिमेंट अपन कर भी सकते हैं, करके दिखाऊंगा मैं आपको अभी। सबसे पहली बात, आप कार में बैठे हुए हो, कार को अपना निर्देश तंत्र मान लो कि भाई मैं कार में बैठा हूं, मुझे बाहर की दुनिया से कोई मतलब नहीं है, बाहर की दुनिया से मुझे कोई मतलब नहीं है, मैं कार में बैठा हुआ हूं, कार ही मेरा निर्देश तंत्र है। मैंने बॉल को ऊपर उछाला, मैंने उसके ऊपर बल कहाँ लगाया, ऊपर की तरफ, तो बॉल ऊपर गई, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण वापस नीचे आ गई, मुझे कोई समस्या नहीं है, मैं एकदम खुश हूं। जब कार एक समान वेग से चल रही थी तो मैंने क्या किया, बॉल को उछाला। जब मैंने बॉल को उछाला वो वापस मेरे हाथ में आ गई, तो भी मैं बहुत खुश हूं, मुझे कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि जिस तरफ मैंने बल लगाया था उसी तरफ बॉल गई है, मुझे कोई समस्या नहीं है। पर तीसरे वाले केस में क्या हुआ, मैंने बॉल को जब उछाल के छोड़ा तो मैं ये, मैंने बॉल के ऊपर बल लगाया तो ऊपर की तरफ, फिर बॉल वापस मेरे हाथ में क्यों नहीं आई, वो पीछे कैसे आ गई? बॉल जो है वो मेरे हाथ में क्यों नहीं आई, वो पीछे कैसे आ गई, जबकि मैंने पीछे की तरफ बॉल के ऊपर कोई भी बल नहीं लगाया है। तो इसका मतलब जो बल है, जो बॉल है वो या जो ब्लॉक है वो पीछे की तरफ गति कर रहा है बिना किसी बल के। इसका मतलब ये जो निर्देश तंत्र है कार का, उसके अंदर काम नहीं कर रहा है न्यूटन का गति का नियम। मतलब ये जो है वो अजड़त्वीय, अजड़त्वीय निर्देश तंत्र है, ये जड़त्वीय निर्देश तंत्र है और ये भी जड़त्वीय निर्देश तंत्र है। और बात किसकी हो रही है, कार की हो रही है। मैंने कार को माना है निर्देश तंत्र, और अगर कार को निर्देश तंत्र मान के चलें तो आपका ये वाली स्थिति में कार अपने आप में जड़त्वीय निर्देश तंत्र कहलाएगी। इस स्थिति में जब वो एक समान वेग चल रही है, मैंने बॉल के ऊपर बल लगाया, वापस मेरे हाथ में आ गई, ठीक है, इस केस में भी वो जड़त्वीय मानी जाएगी।
बट इस केस में मजा नहीं आया। मेरी कार में जब त्वरण था, मेरी कार की स्पीड जब समय के साथ बढ़ रही थी, तो मैंने जब ब्लॉक को उछाला तो उसके ऊपर मैंने ऊपर बल लगाया था, तो ऊपर जाके वापस नीचे मेरे हाथ में आना चाहिए था, बट वो पीछे की तरफ हो गया और या तो मेरे मुंह की तरफ आएगा या फिर इस एग्जाम्पल में समझाऊं तो जहां से मैंने छोड़ा उसके पीछे जाकर के वो लगेगा, पीछे जाकर के पड़ेगा। तो इस समय मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मेरे ब्लॉक के ऊपर पीछे की तरफ किसने बल लगाया, इसलिए कार को जो है अगर वो त्वरण में है तो वो हमारी कहलाएगी अजड़त्वीय निर्देश तंत्र। इतनी बात समझ में आ गई, मोटी मोटी बात क्लियर हो गई। अब मैं ये समझाने की कोशिश करूंगा कि यहाँ पे केस हुआ क्या है। अब आपने ये जो पूरा सीन है, इस पूरे सीन को देखा है कार के निर्देश तंत्र से। अब एक काम कीजिए, पृथ्वी के निर्देश तंत्र से देखने की कोशिश कीजिए। पृथ्वी के निर्देश तंत्र से देखने की कोशिश कीजिए, पृथ्वी पे खड़े होकर के देखने की कोशिश कीजिए। मान लेते हैं एक बंदे को मैंने यहां बिठाया और उसको कहा तू अब देख। अब अपन वो बात लिख रहे हैं। अभी तक क्या हो रहा है, अभी तक आप कार में बैठे हुए हो और देख रहे हो, तो अगर आप कार में बैठे हुए देख रहे हो तो ऊपर वाला केस है, और अगर आप सड़क पे खड़े होकर देख रहे हो तो दूसरा वाला केस है। चलो एनालाइज करते हैं। ये आपका ब्लॉक है, ये आपकी टेबल है, अपन दो ही चीजें लेके चलते हैं, टेबल और ब्लॉक। तो जो आपकी टेबल है उस टेबल के ऊपर क्या रखा हुआ है, ब्लॉक रखा हुआ है। आपने ब्लॉक को ऊपर फेंका, बहुत खुशी की बात है, ब्लॉक ऊपर गया वापस नीचे आ गया। हाँ, तो इस ब्लॉक को अपन ने ऊपर फेंका, ये वापस यहाँ पे आ गया। इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है क्योंकि मैंने ऊपर बल लगाया था, वो ऊपर गया, गुरुत्वाकर्षण बल ने उसको वापस खींचा, बहुत खुशी की बात है, अच्छा लगा। आगे देखते हैं इधर क्या हुआ। अब इधर कार के अंदर बैठे हुए बंदे के हिसाब से नहीं सोचने का, सड़क पे खड़े होकर देखने का, तब आपको समझ में आएगा। स्थिति क्या बनी है, स्थिति ये बनी है कि आप अगर सड़क पे खड़े होकर देखोगे तो आपका ये भी जा रहा है तीस किलोमीटर प्रति घंटे से, या चलो ऐसा करते हैं, इसको आसान बनाते हैं, टफ क्यों बनाए, मीटर प्रति सेकंड रखते हैं, मीटर प्रति सेकंड। तो जब आपका ये बेंच चल रही है तीस मीटर प्रति सेकंड से, तो आपका ब्लॉक भी उसके साथ में चल रहा है तीस मीटर प्रति सेकंड से। मानते हो बात को? दोनों एक ही वेग से चल रहे हैं तभी साथ साथ है। अब क्या हुआ, जब आपने इसको ऊपर उछाला तो ब्लॉक के पास कितना वेग था, तीस मीटर प्रति सेकंड, किस दिशा में, सामने की तरफ। तो एक्चुअल में क्या हुआ, जैसे ही आपने इस ब्लॉक को उछाला, इसके पास सामने की तरफ एक वेग था तीस मीटर प्रति सेकंड। बहुत खुशी की बात है, क्यों था, क्योंकि वो मेज के साथ में चल रहा था, मेज कहां थी, कार में थी, कार में इंजन था, इसलिए आगे की तरफ वेग था तीस मीटर प्रति सेकंड, नो प्रॉब्लम। अब समझो ध्यान से, अब क्या हुआ, ये ब्लॉक गया ऊपर, जब ये ब्लॉक ऊपर गया तो इसके पास सामने की तरफ कितनी वेलोसिटी थी? 30 मीटर प्रति सेकंड। वो कहां से मिली थी उसको? मेज से। अब अगले एक सेकंड में जरा सोचो, अगले एक सेकंड में ये जो मेज है ये कहां पहुंच जाएगी? अगले एक सेकंड में ये मेज पहुंच जाएगी 30 मीटर। अगले एक सेकंड में ये ब्लॉक कितना चल लेगा क्षैतिज में? 30 मीटर प्रति सेकंड, और गुरुत्वाकर्षण उसको नीचे बुलाएगा। तो आपका ब्लॉक जो है वो ऐसी गति करता हुआ यहीं वापस पहुंच जाएगा और आपको थोड़ी देर में यहीं पे दिखेगा। इसीलिए जब 30 मीटर प्रति सेकंड से कार चलती है तो आप ब्लॉक को जब ऊपर फेंकते हो तो वापस वो आपके हाथ में आ जाता है। अब कितना खूबसूरत है फिजिक्स, कितनी खूबसूरत है। आप सोचो, अगर आप कार में बैठे हुए देख रहे हो, कार में आप बैठे हुए हो तो आपको पता ही नहीं बाहर क्या हो रहा है। आपने बॉल को ऊपर फेंका, बॉल वापस आपके हाथ में आ गई। इस निर्देश तंत्र में कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। बॉल को ऊपर फेंका, भैया नीचे आ गई। जबकि अगर सड़क पे खड़ा होकर कोई इंसान देख रहा है, अगर सड़क पे खड़ा होकर कोई इंसान देख रहा है तो उसको क्या लग रहा है? उसको ये दिख रहा है कि जैसे ही बॉल को ऊपर फेंका गया, बॉल ऊपर जाती है, आपकी कार आगे बढ़ती है 30 मीटर प्रति सेकंड से, और बॉल यूं ऊपर जाकर के बॉल के पास भी 30 मीटर प्रति सेकंड होता है। तो ध्यान से देखने की कोशिश करना, ये मान लो आप हो, ये आपकी बॉल है, आपने बॉल को ऊपर फेंका। जब आप बॉल को ऊपर फेंकते हो तो साथ में कार भी चल रही होती है, बॉल भी चल रही होती है, तो ये ऐसा देखने को मिलता है। मतलब वापस देखो, यहाँ पे क्या होता है, ये गया, ये हो गया। यहाँ पे क्या होता है, ये आपका कार है, ये आपका ब्लॉक है, आपकी कार और ब्लॉक दोनों चल रहे हैं 30 मीटर प्रति सेकंड से। आपने ऊपर उछाला तो ये ऊपर उछलते वक्त इसके पास आगे की तरफ, इसके पास आगे की तरफ कितनी स्पीड है, 30 मीटर प्रति सेकंड। तो आपकी कार भी 30 मीटर चलती है, ये भी आगे की तरफ 30 मीटर प्रति सेकंड चलता है, और पृथ्वी साथ में इसको खींचती है, तो ये ऐसा देखने को मिलता है कि ये यूं जाके यूं आ गया। तो अगर सड़क पे खड़े होके देख रहे हो, सड़क पे खड़े होके देख रहे हो तो ये कहानी आपकी ऐसी है, और अगर कार के अंदर बैठ के देख रहे हो तो आपको क्या मतलब, ऊपर फेंका नीचे आ गया, बात खत्म। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं। इधर आते हैं, अगर पृथ्वी के हिसाब से इस चीज को देखने की कोशिश करें तो अलग ही आनंद आएगा। मान लो ये आपका ब्लॉक, ये आपकी टेबल है, इसके ऊपर ये आपका ब्लॉक रखा हुआ है, और ब्लॉक जिस स्थिति पर रखा हुआ है वो स्थिति ये है। आपकी टेबल की स्पीड अभी कितनी है, 30 मीटर प्रति सेकंड, ब्लॉक की भी कितनी है, 30 मीटर प्रति सेकंड। बट समझना, आपकी गाड़ी में त्वरण है, त्वरण का मतलब मान लो त्वरण है 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। त्वरण का मतलब समझते हो, त्वरण का मतलब ये होता है कि आपकी गाड़ी का वेग एक सेकंड में, एक सेकंड में कितना बढ़ जाएगा, 10 मीटर प्रति सेकंड। ये त्वरण का मतलब है। तो होगा क्या, सुनना बहुत इंटरेस्टिंग है। जब मेज के ऊपर से आप ब्लॉक को ऊपर फेंकोगे तो ब्लॉक के पास क्षैतिज दिशा में कितना वेग है, 30 मीटर प्रति सेकंड। क्यों? क्योंकि आपकी मेज के पास भी कितना वेग है, 30 मीटर प्रति सेकंड। परंतु जब ये बंदा हवा में पहुंच गया, मान लो यहां पहुंच गया, तो इसके पास आगे की तरफ कितना वेग है? 30 मीटर प्रति सेकंड, क्योंकि मेज से बिछड़ते समय जितना उसको मेज से प्राप्त हुआ वो वेग था 30 मीटर प्रति सेकंड, वो वेलोसिटी थी 30 मीटर पर सेकंड। परंतु सोचो, इमेजिन करो कि अब मेज की स्पीड क्या है। अगले एक सेकंड में जो मेज की स्पीड है वो 10 से बढ़ गई और मेज की स्पीड हो गई 30 से 40। तो मेज की स्पीड तो हो गई 30 से 40, बॉल की स्पीड 30 ही है। इसका मतलब अगले एक सेकंड में आपकी मेज चलेगी 40 और आपकी बॉल चलेगी 30, और ऑब्वियस सी बात है मेज अगर आगे चली जाएगी तो जिस पॉइंट पे पहले ब्लॉक गिरा था अब आपका ब्लॉक उस पॉइंट से पे नहीं गिर पाएगा और उससे थोड़ा पीछे गिरेगा नई वाली स्थिति पर। इसलिए आप देखो पॉइंट नंबर वन और पॉइंट नंबर टू अलग-अलग थे, जबकि यहाँ पॉइंट नंबर वन जो था वहीं पे जाकर के बॉक्स गिरा और यहाँ भी जो पॉइंट नंबर वन था वहीं पे बॉक्स गिरा। क्लियर? तो पृथ्वी के निर्देश तंत्र से देखने में कोई दिक्कत नहीं है, परंतु कार के निर्देश तंत्र में देखें तो बड़ा गुस्सा आता है कि मैंने तो पीछे की तरफ कोई बल ही नहीं लगाया था, तो वो मेरा ब्लॉक पीछे क्यों आ गया। कार में बैठ के आप नहीं समझ सकते, बट जैसे आप पृथ्वी पे खड़े हो जाओ, पृथ्वी पे खड़े होकर आप देखोगे तो एक्चुअल में ये वाली कहानी है और इस कहानी में न्यूटन के नियम का कोई भी अपोज नहीं हो रहा, जबकि इधर हो रहा है। तो अगर पृथ्वी के निर्देश तंत्र, पृथ्वी को निर्देश तंत्र माने तो हम समझ सकते हैं कि वहां न्यूटन के नियम का कोई वायलेशन नहीं हुआ है। तो पृथ्वी अपने आप में कैसा फ्रेम हो गया? जड़त्वीय। और अगर कार जो त्वरित है, इन दोनों कार में कोई दिक्कत नहीं है, अगर कार एक समान वेग से चल रही है और रुकी हुई है तो कोई दिक्कत नहीं है, परंतु अगर कार में त्वरण है तो फिर उस कार के अंदर बैठा हुआ बंदा कभी नहीं समझ सकता कि ब्लॉक जो है वो पीछे क्यों आया। क्लियर? तो कार अपने आप में क्या मानी जाएगी? अजड़त्वीय निर्देश तंत्र। ओके, क्लियर हुआ सभी को? आराम से इसके बारे में सोचिए, वीडियो को रोक करके, फिर मैं आपको और एक बार वापस समझाता हूँ। चलिए एक बार वापस से कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं, फिर से एक बार मैं आपको इसके फ्रेम ऑफ रेफरेंस में समझाता हूँ, फिर इसमें समझाऊंगा। देखना, कार में बैठे हुए हो, कार में बैठे हो तो बाहर की दुनिया भूल जाओ। कार में बैठे हो, ब्लॉक को आपने ऊपर फेंका, मान लो बॉल को ही फेंका, ऊपर फेंका, वापस हाथ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। कार एक समान वेग चल रही है, आपने ऊपर फेंका, वापस हाथ में आ गई, न्यूटन के नियम का कोई वायलेशन नहीं हुआ, बहुत अच्छा लगा। जब कार त्वरित हो रही है, कार की स्पीड समय के साथ में बढ़ रही है, आपने ब्लॉक को जहां फेंका उससे पीछे आपको मिलता है। और यही सोचो अगर कार ने ब्रेक लगा दिए होते तो क्या होता? अगर कार ब्रेक लगा देती तो कार की स्पीड 30 से 20 हो जाती और आपकी बॉल की स्पीड 30 ही रहती तो बॉल आगे की तरफ गिरती।
अगर कार स्पीड खींच लेगी तो बॉल पीछे गिरेगी और अगर कार ब्रेक लगाएगी तो बॉल आगे गिरेगी। तो आपके दिमाग में एक ही कंफ्यूजन आएगा कि जब मैंने बॉल को ऊपर फेंका था तो मेरे हाथ में वापस क्यों नहीं आई, जब कार अपनी स्पीड बढ़ाती है तो वो पीछे क्यों आती है, और जब कार ब्रेक लगाती है तो वो आगे क्यों जाती है, जबकि मैंने तो उसके ऊपर न यूँ कोई बल लगाया न यूँ कोई बल लगाया। तो बिना बल लगाए मोशन कैसे हो रहा है, बिना बल लगाए गति कैसे हो रही है? तो कार में बैठे हुए आप नहीं समझ पा रहे हो, कार में बैठे हुए न्यूटन की गति के नियम नहीं लग रहे हैं, मतलब फ्रेम ऑफ रेफरेंस कैसा हो गया, अजड़त्वीय। तो त्वरित कार जो है उसके अंदर बैठ करके अगर देखोगे तो वो फ्रेम कौन सा है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस कौन सा है, वो आपका non inertial frame of reference है। आया समझ? अब आप सड़क पे खड़े होके देखो, आपको बहुत मजा आएगा। हुआ ये था कि आपने ब्लॉक को फेंका, यहाँ पे खड़े होके देखो सड़क पे, तो सड़क पे खड़े होके देखोगे तो बहुत क्लियर होगा। ध्यान से मेरी बात को सुनना। सड़क पे खड़े होके देख रहे हो, कार के अंदर एक बंदा बैठा हुआ है, बॉल को फेंक रहा है, आपने नोटिस किया, इससे समझने की कोशिश करते हैं, ये रहा बंदा, ये रही बॉल या ब्लॉक जो भी कहो। आप दूर से ऐसे खड़े होके देख रहे हो, कार रुकी हुई है, बंदे ने बॉल फेंकी, वापस हाथ में आ गई, कार एक समान वेग चल रही है, तो जब बंदे ने फेंका बॉल को तो कार की स्पीड भी 30, बॉल की भी 30, तो ये ऐसा हुआ। ये ऊपर क्यों गया? क्योंकि आपने फेंका। नीचे क्यों आया? क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल है। और ये 30 मीटर प्रति सेकंड चल रहा है तो ये भी चल रहा है 30 मीटर प्रति सेकंड, क्योंकि मेज से छूटने के बाद इसको उतना ही वेग प्राप्त होगा जितना मेज का था। तो मेज का 30 तो इसका भी 30, तो ये ऐसा देखने को मिला। परंतु यहाँ क्या हुआ, कार में बैठे हुए बंदे के हिसाब से नहीं, सड़क पे खड़े होके सोचो क्या हुआ। हुआ ये कि कार जो थी उसकी स्पीड थी 30, बॉल भी 30, आपने बॉल को फेंका, बॉल की स्पीड थी 30, परंतु कार की बढ़ के हो गई 40, तो कार आगे चली गई और बॉल पीछे ही रह गई, क्योंकि बॉल 30 से चल रही थी, बॉल की स्पीड बढ़ाने वाला कोई नहीं था, जबकि इंजन की स्पीड बढ़ाने वाला कोई था, तो बॉल तो अपनी उसी 30 से चल रही थी, इस इंजन के कारण ये 40 चल गया और बॉल यहाँ गिर गई। यहाँ न्यूटन के नियम का कोई वायलेशन नहीं है। अगर आप बाहर से खड़े होकर के देखते हो सब कुछ अच्छा ही लगता है, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु कार में खड़े होकर, कार में बैठ के देखते हैं तो समझ में नहीं आता कि बॉल पीछे क्यों आई। इसलिए हम क्या करते हैं, अगर अब समझो हम तो बहुत जिद्दी हैं, हम ये चाहते हैं कि हम अजड़त्वीय निर्देश तंत्र के अंदर भी न्यूटन का नियम घुसा दें। तो न्यूटन का नियम घुसाना है अगर आपको अजड़त्वीय निर्देश तंत्र के अंदर भी, non inertial frame of reference के अंदर भी, तो आपको फिर मानना पड़ेगा कि अगर आप कार में बैठे हुए हो, आपने ऐसे ऊपर की तरफ एक बॉल को या किसी को भी फेंका और आपकी कार में त्वरण है, तो जब वो ऊपर ऐसे फेंकते हैं तो पीछे की तरफ आती है, तो पीछे की तरफ आने वाले बल को मानना पड़ता है और यहाँ पे आप उस बल को नाम देते हो स्यूडो फोर्स। स्यूडो का मतलब होता है जो चीज एक्चुअल में है नहीं बट हम मान रहे हैं। स्यूडो मतलब छद्म बल।
तो हम क्या करते हैं, मानते हैं छद्म बल। क्यों मान रहे हैं? क्योंकि अगर हम कार में बैठ के एकदम जिद्दी हो जाएं, गंदे वाली जिद कि मेरे को तो कार में बैठ के ही समझना है न्यूटन का नियम, तो कार में बैठ करके आप दुनिया की किसी भी ताकत को ले आओ, वो आपको ये नहीं समझा सकती कि बॉल को फेंकने पर आपकी कार अगर त्वरित है तो बॉल पीछे क्यों आई, कोई नहीं समझा सकता आपको। इसलिए फिर क्या किया, ऐसे जिद्दी लोगों के लिए हमने, अगर अजड़त्वीय निर्देश तंत्र में आप बैठे हो तो बॉल पीछे क्यों आ रही है, इसको समझाने के लिए हमने एक बल मान लिया कि अगर आप कार में बैठे हो और कार में बैठ के समझना चाहते हो तो आपको छद्म बल मानना पड़ेगा, वो छद्म बल के कारण जो बॉल है वो पीछे आ रही है, आप ऐसा बोल सकते हैं। क्लियर? और कार में ब्रेक लगा रहे हो तो वही छद्म बल आगे की तरफ लग रहा है जो बॉल को आगे लेके जा रहा है। परंतु अगर आप पृथ्वी के सापेक्ष देखोगे तो एकदम क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, यहाँ कोई स्यूडो फोर्स आपको नहीं चाहिए। तो याद रखें, जब भी आप अजड़त्वीय निर्देश तंत्र की बात करोगे तो वहां पे न्यूटन के नियम नहीं लगेंगे, आपको लगाने हैं, आपकी जिद है तो आपको छद्म बल मानने पड़ेंगे। इसलिए फिजिक्स के अंदर स्यूडो फोर्स आपको देखने को मिलता है। क्लियर हो गई बात, आ गया मजा। अब मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट करके दिखाता हूं। उस एक्सपेरिमेंट में मैं क्या करने वाला हूं, मैं एक चेयर के ऊपर बैठ जाऊंगा बॉल को लेकर के, और चेयर को मैं मान लूंगा कार, और बॉल मेरे हाथ में रहेगी, और उसमें मैं सेम एक्सपेरिमेंट जो यहाँ पे हो रहा है वो करके देखूंगा, और फिर अपन देखते हैं कि बॉल के साथ क्या होता है। जब वो एक्सपेरिमेंट चल रहा हो तो आप रिलेट करने की कोशिश करना जो मैंने यहाँ पे पढ़ाया था। चलिए देखिए एक्सपेरिमेंट राइट नाउ। तो जो ट्रेन और ब्लॉक वाला एक्सपेरिमेंट है उसको हम लोग चेयर और बॉल के साथ में करने वाले हैं। हो सकता है उतना एक्यूरेट ना रहे, बट मेरे दिमाग में आइडिया है तो अपन उसको करके देखते हैं। सेम एक्सपेरिमेंट जो मैं आपको बोर्ड पे एक्सप्लेन कर रहा था उसको हम चेयर और बॉल के साथ में करने वाले हैं। तो मैं चेयर पे बैठने वाला हूँ। चेयर पे बैठने के बाद मैं अज्यूम कर लूंगा कि मैं एक कार में बैठा हूँ, और फिर इस एक्सपेरिमेंट को मैं परफॉर्म करूंगा। मुझे चलाया जाएगा एक बार एक समान वेग से, मींस कांस्टेंट वेलोसिटी से, और फिर मुझे एक्सेलरेट किया जाएगा। मैं बॉल को ऊपर फेंकूंगा जैसे कि अपन ब्लॉक को फेंक रहे थे, और फिर अपन देखते हैं कि चीज़ें किस तरह से चलती है। शुरू करते हैं। ओके, तो हम लोग इस एक्सपेरिमेंट को करने वाले हैं। मैं हल्का सा आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या दिमाग में चल रहा है। ये अपने सामने जो चेयर है ये मूवेबल चेयर है, इसको मैं कार की तरह ट्रीट कर रहा हूँ, और ये कार के अंदर अब मैं बैठ गया हूँ। ठीक है, तो मैं कार का एक पैसेंजर हूँ, मैं कार के अंदर बैठा हुआ हूँ, मेरे हाथ में बॉल है जैसे कि ब्लॉक था वहाँ पे, और अब मैं इसको इस तरह से उछाल के चेक करूंगा। तो धीरे धीरे सिस्टमेटिकली करते हैं। सबसे पहली बात, अभी कार रेस्ट पर है ये मान लेते हैं, अभी कार रेस्ट पर है, और इस बॉल को मैंने हाथ में लिया और इसको उछाला, ये वापस मेरे हाथ में आ जाती है। ठीक है, बॉल को मैंने लिया, उछाला, वापस मेरे हाथ में आ जाती है। अब क्या होने वाला है, अब पहली बार में मुझे एक बंदा चलाएगा, इस व्हील को चलाएगा, इस चेयर को चलाएगा। उससे क्या होगा, कांस्टेंट स्पीड से धीरे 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 कांस्टेंट स्पीड चलाएगा। उस समय मैं बॉल को उछाल करके देखूंगा कि क्या वो मेरे हाथ में आती है। एक बार तो अपन ये करेंगे। दूसरी बार में क्या करेंगे कि जब मैं चल रहा हूँ तो धीरे धीरे दूसरी बार में एकदम से वो कुर्सी को पीछे खींचेगा, मतलब एक्सेलरेट करेगा, त्वरण बनाएगा उसके अंदर। तो पहले केस में एक समान चाल से अपन लोग चलने वाले हैं और दूसरी बार अपन लोग त्वरण लाने वाले हैं, एक्सेलरेशन लाने वाले हैं। देखते हैं क्या सिनेरियो रहता है। तो सबसे पहले क्या करने वाले हैं हम लोग, सबसे पहले एक समान चाल से, और उससे पहले रेस्ट अर्थात विरामावस्था का ये अपन देख चुके हैं। करें शुरू, चलिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल धीरे धीरे मुझे लेके चलिएगा, आइए पीछे से बैकग्राउंड बैक में। तो मैं बॉल को उछाल के चेक कर रहा हूँ कि वो मेरे हाथ में आती है क्या। तो आप देख सकते हो कि अभी जो अपनी कार है या फिर अपन बोले व्हील, वो एक समान वेग से चल रहा है। तो जहां से मैं बॉल को उछाल रहा हूँ, बॉल वहीं मेरे हाथ में आ रही है। स्टॉप। ओके, तो अब इस एक्सपेरिमेंट को अपन सेकंड वर्जन में करने वाले हैं। यहाँ पे इस बार हम लोग एक्सेलरेशन करेंगे, मतलब त्वरण करेंगे। तो दो बार जब बॉल उछलेगी तो, तो एक समान वेग रहेगा, तीसरी बार में त्वरण आपको देखने को मिलेगा। चलो शुरू करते हैं इस एक्सपेरिमेंट को। ओके, तो अब गाड़ी धीरे धीरे चलना शुरू हो रही है, ऐसा मान रहे हैं अपन, और अब गाड़ी धीरे धीरे चलना जस्ट शुरू होती है एक समान वेग से। तो ये गाड़ी एक समान वेग चल रही है, बॉल मेरे हाथ में आ चुकी है। फिर मैंने वापस फेंका, वापस से बॉल मेरे हाथ में आ चुकी है। अब जब तीसरी बॉल ऊपर जाएगी त्वरण आएगा। यही है निर्देश तंत्र का चक्कर। अब इसको डिस्कस करेंगे बोर्ड के ऊपर वापस से। Let's see. तो आप रिलेट कर पाए होंगे उस एक्सपेरिमेंट में बहुत अच्छे से कि जब आपकी चेयर रुकी हुई थी, ये वाला केस था, जब चेयर को आगे लेके जा रहे थे अपन, तो उस समय अगर एक समान वेग था तो ये वाला केस था। और इसमें इसके लिए मैंने क्या किया था, चेयर को पीछे लेके आया था। तो मैं क्या कर रहा हूँ, चेयर को मैं पीछे ले आया। जब मैंने बॉल को अपने हाथ से छोड़ा और चेयर को एकदम से मैंने पीछे खींच लिया, तो बॉल को जो मैंने वेग दिया था और चेयर के पास जो वेग था, चेयर ने वो वेग बॉल को दे दिया। मान लो वही तीस तीस, तो चेयर ने वेग दे दिया तीस बॉल को, तो बॉल आ रही है पीछे तीस के वेग से और चेयर पीछे आ रही है चालीस के वेग से, तो बॉल पहले ही गिर गई और मेरी चेयर पीछे आ गई। तो चेयर अपने आप में जो है एक non inertial frame of reference बन गया। चेयर पे खड़े होकर मुझे समझ में ही नहीं आ रहा कि जो बॉल को मैंने ऊपर फेंका वो मेरे हाथ में क्यों नहीं आई, मेरे हाथ में क्यों नहीं आई और मेरे हाथ से कैसे फिसल गई। जबकि जो सड़क पे खड़े होकर देख रहा है, बाहर से दूर से देख रहा है, जैसे आप देख रहे थे तो आपको समझ में आ रहा था कि हाँ भैया कोई दिक्कत नहीं है, तो आप देख रहे थे इस फ्रेम ऑफ रेफरेंस से और मैं चेयर पे बैठ के देख रहा था इस फ्रेम ऑफ रेफरेंस से। अब एक और प्रैक्टिकल आपके सामने करते हैं, उसको देखिए फिर उसके बारे में बात करते हैं। ओके, तो अब हम लोग एक सेकंड एक्सपेरिमेंट करेंगे जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस related है। हम लोग Inertial Non Inertial को एक बार और से अच्छे समझने की कोशिश करते हैं। चलिए देखिए, तो ये जो एक्सपेरिमेंट है इसके अंदर ये बॉल आपको दिख रही होगी, स्टेबल सी बॉल है, और ये मेरा निर्देश तंत्र है, मतलब ये जो डब्बा है ये अपना निर्देश तंत्र अपन ने मान रखा है। अब मैं क्या करूंगा, इस डब्बे को पकड़ करके एकदम से आगे लेके जाऊंगा। आप बॉल पे फोकस कीजिएगा।
अगर आपने नोटिस किया हो तो जैसे ही मैं डब्बे को पकड़ के एकदम से आगे लेके गया, बॉल पीछे गई है और बॉल इसको हिट करती है, इस सतह को हिट करती है। आप फिर से एक बार देख सकते हैं, जैसे ही मैं डब्बे को त्वरित करके एकदम आगे लेके जाऊंगा, बॉल हिट करेगी डब्बे के इस सतह को। आई होप आपने नोटिस कर लिया होगा। सोचने वाली बात यह है कि जो बल है वो मैं लगा रहा हूं डब्बे के ऊपर, तो बॉल के ऊपर बल कौन लगा रहा है? तो जब निर्देश तंत्र लोगे आप डब्बे का, तो आप इस चीज को एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि वो जो बॉल है वो बिना बल लगे कैसे चल रही है, और इसीलिए ये Non Inertial frame माना जाएगा। और इसके अंदर अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो आपको छद्म बल लगाने पड़ेंगे, स्यूडो फोर्स लगाना पड़ेगा। आप इस डब्बे के रिस्पेक्ट में नहीं बता सकते। आप इस डब्बे के डब्बे को अगर निर्देश तंत्र मानते हो तो आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि ये बॉल पीछे की तरफ क्यों आ रही है। यही खास बात है, क्योंकि अगर बल मैं डब्बे पे लगा रहा हूँ तो बॉल के ऊपर बल कौन लगा रहा है, जैसा पहले के एग्जाम्पल्स में भी था, और उसको अपन फिर से बोर्ड पे एक बार और डिस्कस करेंगे। बट एक तीसरा प्रैक्टिकल और करते हैं ताकि आपकी क्लैरिटी और अच्छी हो। देखो अब हम तीसरा एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। इसके अंदर ये एक चकती सी मान लीजिए जिसके ऊपर अपन ने एक सिक्का रखा हुआ है, और अब मैं क्या करूंगा, इस चकती को घुमाना शुरू करूंगा। अभी तक आपने क्या किया था, अभी तक आपने एक त्वरण जो देखा था वो त्वरण था रेखीय त्वरण। अब हम क्या करेंगे, इसको घुमाना शुरू करेंगे और घुमाते घुमाते धीरे धीरे इसकी स्पीड बढ़ाएंगे, मतलब इसको त्वरित करेंगे। देखते हैं सिक्के के साथ क्या होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं धीरे धीरे इसकी स्पीड इंक्रीज करता जा रहा हूँ। अब आप अगर नोटिस करें तो सिक्का घूम करके इधर आ गया, बट ये जो सिक्के की लोकेशन है आप ध्यान से देखें, जो आटा हटा है उस आटे के हटी हुई जगह से आप देख सकते हैं कि सिक्का कैसे गया है। एक्चुअल में जो सिक्का है वो इस तरह से गया है, यूं। आप इसके ट्रेस को चेक कर सकते हो ऐसे। तो सिक्का कुछ इस तरह का मोशन करता हुआ गया है। तो सोचने वाली बात ये, एक्चुअली वो सिक्का फिर यहाँ से घूम के इधर आ गया, जबकि उसकी एग्जैक्ट लोकेशन इस जगह पे थी, स्टार्टिंग में आपने ऑब्जर्व किया होगा। तो यहाँ पे दो तरह के अपन को बल के बारे में विचार करना पड़ता है, बट बात वहीं फिर से आती है कि मैं बल लगा रहा था चकती के ऊपर, चकती कोणीय त्वरण कर रही थी, फिर इस सिक्के के ऊपर बल किसने लगाया। तो अगर इसको एक्स वाई जेड मान के अगर अपन करें, इसको अपन एक्स मान लें, ऐसे वाई मान लें और इसको जेड मान लें और इसको निर्देश तंत्र मान लें, तो हम ये एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि इस सिक्के के ऊपर बल किसने लगाया और ये गति में क्यों आया। और ये दो तरह की गति कर रहा है, एक तो ये बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है, दूसरा ये गोल घूम रहा है। तो यहाँ पे अपन को दो प्रकार के बलों की बात करनी पड़ेगी। जब धीरे-धीरे एडवांस टॉपिक्स में आएंगे अपन तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। बट ये सारे एक्सपेरिमेंट ये प्रूव करते हैं कि Inertial फ्रेम क्या चीज़ है और Non Inertial frame क्या चीज़ है। इस एक्सपेरिमेंट को अपन एक बार वापस करके देख सकते हैं ताकि आपको और क्लैरिटी हो जाए। एक बार एक्सपेरिमेंट को वापस से करते हैं ताकि एक बार आप फिर से देख पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं।
ये देखिए, तो अब इसका प्रॉपर ट्रेस है कि ये इस तरह से गया है, जिसकी हम लोग पहले भी बात कर रहे थे। चलिए, तो इसमें आपने देखा कि जो आपका ब्लॉक था, जो आपका बॉक्स था, उस बॉक्स को अगर आप निर्देश तंत्र मान लो, कार की जगह बॉक्स, बॉक्स को अगर निर्देश तंत्र मान लो, तो मैंने जैसे ही बॉक्स पे बल लगाया, बॉक्स पे जैसे ही बॉक्स को एकदम से त्वरित किया, तो बॉक्स के त्वरित करते ही अंदर वाली बॉल क्यों हिली, जबकि मैंने बल तो बॉक्स के ऊपर लगाया था, बॉल के ऊपर नहीं लगाया था। सही बात है। तो अगर आप उसके रिस्पेक्ट में देखोगे, जो आपका बॉक्स है उसके रिस्पेक्ट में देखोगे, उसको निर्देश तंत्र मानते हुए चलोगे, तो आप इस चीज को एक्सप्लेन नहीं कर सकते, पर बाहर से खड़े होकर के आप सेम कॉन्सेप्ट से उस चीज को एक्सप्लेन कर सकते हो। में भी यही था कि जब मैं धीरे-धीरे उसको घुमा रहा था और एक समान वेग से वो घूम रहा था, तो जब तक एक समान वेग था कोई दिक्कत नहीं थी, पर जब एकदम से उसको त्वरित कर दिया तो त्वरित करते ही अंदर जो सिक्का है वो सिक्का एक ऐसे रास्ते पर गया जिसको मैं एक्सप्लेन उस निर्देश तंत्र में नहीं कर सकता था। इसलिए अगर मुझे उसी चकती को निर्देश तंत्र मानते हुए उस सिक्के के पथ को समझाना है तो वहां पे मुझे छद्म बल मांगने पड़ेंगे, और उन छद्म बलों के बारे में अपन आने वाले वीडियोस में बात करेंगे कि वो किस प्रकार के हैं। बट याद रखें कि ऐसे त्वरित होती हुई चकती, ऐसे त्वरित होता हुआ डब्बा और आपके पास त्वरित होती हुई गाड़ी, ये सब आपके non inertial frame of reference है, क्योंकि इनके अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट होता है, इनके अंदर कोई भी पिंड होता है, तो उस पे उसका जो भी मोशन होता है उसको अपन उस निर्देश तंत्र में बैठकर नहीं समझा सकते। कार में क्यों हुआ ये नहीं समझा सकते, बॉक्स पे बल लगा रहा था बॉल क्यों हिली नहीं समझा सकते। बॉक्स को सोच करके, चकती के ऊपर बैठ करके आप कभी ये नहीं बता पाओगे कि चकती में से सिक्का क्यों गया, क्योंकि चकती अपने आप में, डिस्क अपने आप में क्या है, non inertial frame of reference. वहां स्यूडो फोर्स लगाने पड़ेंगे तभी अपन न्यूटन के नियम के बारे में बात कर पाएंगे।
ये एडवांस वीडियो था काफ़ी, जिसके अंदर मैंने फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बारे में बात करी बहुत अच्छे से। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये B.Sc के लिए स्पेसिफिक चैनल है, यहाँ पे इसी तरह के लेवल के प्रैक्टिकल और वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे। हमारा एक और चैनल है आशीष सिंह लेक्चर्स, जहाँ पे हम लोग नाइन टू ट्वेल्थ तक की क्लासेस को डिस्कस करते हैं, आप उसको जाकर भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये दोनों चैनल साथ में आपकी मदद करेंगे बेसिक और हायर एजुकेशन को डिस्कस करने में। तो इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। फटाफट से वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ये जितने लोगों तक आप फैलाएंगे उतना ही सभी बच्चों की मदद होगी, क्योंकि काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट ऐसे प्योर कॉन्सेप्ट्स हैं जो अगर आपको सही समय मिल जाए तो आपकी एजुकेशन का जो लेवल है वो अलग हो सकता है। तो इस मिशन में साथ दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नए हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और नीचे व्हाट्सएप नंबर शो हो रहे हैं, यहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं। यहाँ से आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा हमारी, वहाँ पे B.Sc का स्पेसिफिक कोर्स है, आप वहाँ पे जाकर के नोट्स वगैरह परचेज कर सकते हैं ताकि आपकी और अच्छे से हेल्प हो सके। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आगे हम और बात करेंगे, बट मैं उम्मीद करता हूँ आपको प्रैक्टिकल वीडियो बहुत पसंद आया है और इस तरह के वीडियो हम आपके लिए और लेकर आते रहेंगे। बाय बाय, जय हिंद, मिलते हैं अगले वीडियो में। टाटा, टेक केयर।